ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। कक्षा चार, विषय पर्यावरण अध्ययन, पाठ सोलह, हमारे राष्ट्रीय प्रतीक। यानी कि कुछ ऐसे चिन्ह होते हैं जो हमारे राष्ट्र के किसी न किसी चीज़ से जुड़े हुए होते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं? हमारे राष्ट्रीय प्रतीक। प्रतीक का अर्थ होता है चिन्ह, जिससे हमें उस चीज़ के बारे में या उसकी पूरी व्याख्या पता चलती है। तो आज हम इन्हें राष्ट्रीय प्रतीकों के बारे में यानी निशानों के बारे में या चिन्ह के बारे में जानकारी करेंगे, विवरण के सहित इसको पूरा गहराई से जानेंगे, पाठ पढ़ेंगे। सबसे पहले दिया हुआ है राष्ट्रीय ध्वज। ध्वज का अर्थ होता है झंडा। आप आपके विद्यालय में छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त, ये स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस होते हैं, इन पे आप देखते होंगे आके आपके विद्यालय में झंडारोहण होता है। हम बोलते हैं ना झंडारोहण आज हमारे इसके, तो ध्वज को क्या कहते हैं? झंडा। आरोहण यानी उसको फैला, फहराना, तो उसको बोलते हैं झंडारोहण। तो ये हर कोई सा झंडा थोड़ी होता है। आप मंदिर में देखते हो अलग झंडा होता है, हमारे विद्यालय में अलग झंडा होता है। तो ये झंडे अलग अलग तरह के हमें संकेत देते हैं। तो ये झंडा जो विद्यालय का झंडा होता है वो आपने देखा होगा कैसा होता है। ये देखो, ये तस्वीर में ऐसा झंडा होता है ना विद्यालय में, जब आप छब्बीस जनवरी और पंद्रह अगस्त को लहराते हैं तब देखा होगा आपने, ये इस तरह का झंडा होता है। जबकि मंदिर में देखते हैं वो अलग झंडा होता है। तो इसको ये क्या है हमारा राष्ट्रीय ध्वज यानी राष्ट्रीय झंडा। राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रगान तथा राष्ट्रीय चिन्ह देश की स्वतंत्रता एवं गौरव के प्रतीक है। इन्हें राष्ट्रीय प्रतीक कहते हैं। ये प्रतीक देश की परंपराओं एवं आदर्शों की पहचान है। यानी कि इनको पहचान, इनको देखने से हमारे देश की एक अलग पहचान होती है, वो हमें पता चलती है और इनके पीछे जो गुण होते हैं उनका हमें जानकारी मिलती है। ये राष्ट्रीय एकता, मातृभूमि के प्रति प्रेम और जीवन मूल्यों के प्रेरक है। यानी ये हमारे देश प्रेम की भावना को भी व्यक्त बताते हैं और एकता का संदेश देते हैं। आपने देखा होगा कि कहीं भी जाओ आप, चाहे हिंदू हो मुसलमान हो, कहीं भी हो, ये राष्ट्र का जो ध्वज होता है वो एक ही होता है। किसी भी राज्य में चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, पूरे देश में राष्ट्र का जो झंडा होता है वो एक ही होता है। और विश्व में भी जब भी कोई सम्मेलन होते हैं या जब कोई कार्यक्रम होता है तो हमारे देश के प्रतीक के रूप में यही झंडा होता है, वही हमारे देश की निशान बताया जाता है, यानी चिन्ह होता है। इस प्रकार ये हमने झंडा होता है। इस झंडे में क्या होता है, आपने विद्यालय में राष्ट्रीय पर्व, स्वतंत्रता दिवस एवं गणतंत्र दिवस पर ध्वजारोहण होते देखा होगा। इसे तिरंगा कहते हैं क्योंकि इसमें तीन रंग होते हैं, केसरिया, सफ़ेद और हरा। ये देखो ऊपर केसरिया है, बीच में सफ़ेद है और नीचे हरा है। मध्य में अशोक चक्र बना हुआ है। ये देखो गोल गोल बीच में चक्र बना हुआ ना, इसको अशोक चक्र कहते हैं। क्या कहते हैं? अशोक चक्र। इसमें ये जो देखो धारियाँ बनी होती है, तीलियाँ बोलते हैं इनको, इनको ये लाइनें बनी होती है ना, ये चौबीस आर यानी चौबीस तीलियाँ इसके अंदर होती हैं। इस प्रकार ये क्या होता है, हमारा राष्ट्रीय ध्वज है। आप अपने कॉपी में राष्ट्रीय इसका झंडे का चित्र बनाना यानी राष्ट्रीय ध्वज का चित्र बनाएँगे। आपने इस प्रकार झंडा यानी राष्ट्रीय ध्वज के बारे में जाना है। देखिए और बताइए, झंडे में सबसे ऊपर कौन सा रंग है? सबसे ऊपर कौन सा है? केसरिया है। झंडे में बीच में कौन सा रंग है? आप देखोगे बीच में कौन सा है? सफ़ेद है। सबसे नीचे की पट्टी किस रंग की है? हरे रंग की है। सफ़ेद पट्टी में बीच में क्या बना हुआ है? अशोक चक्र बना हुआ है। इस प्रकार हमने जाना झंडे की राष्ट्रीय ध्वज हमारे जो राष्ट्र का प्रतीक होता है ध्वज यानी झंडा, उसके बारे में हमने जाना। ये अपने आसपास, अपने विद्यालय में आप और भी व्यवहारिक रूप से जानकर उसके बारे में जानकारी हासिल कर सकते हो। उसके बाद में दिया हुआ है राष्ट्रगीत एवं राष्ट्रगान। <clears throat> हम देखते हैं इन जो कार्यक्रम होते हैं, जैसे स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस या देशभक्ति के और भी कई कार्यक्रम होते हैं तो कुछ गीत होते हैं जो हमेशा वही गाए जाते हैं। इनमें से एक गीत है, ये देखो, ये पढ़ो आप। जनमन गण अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंग, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग, तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तव जय गाथा, जनगण मन दायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे, जय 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 हे। ये क्या है? ये हमारा राष्ट्र गान है। क्या है ये हमारा राष्ट्र राष्ट्रीय गीत है। इसे ये हमारा क्या है? ये राष्ट्रीय गीत है। इसे हम आपने देखा होगा जब ध्वजारोहण होता है तब गाया जाता है। प्रधानमंत्री जी भी जब लाल किले से झंडा फहराते हैं, यानी कि ये कहीं पर भी जब झंडारोहण होता है तब ये गीत गाया जाता है। इसे हम क्या कहते हैं? राष्ट्र गीत कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है? राष्ट्रीय गीत कहा जाता है। ध्वजारोहण के समय राष्ट्रगान जनगण मन गाया जाता है। ये हमें राष्ट्रीय एकता की प्रेरणा देता है। पता कीजिए और बताइए राष्ट्रगान की रचना किसने की? राष्ट्रगान को गाने के लिए कितना समय निर्धारित किया गया है? इसे गाते समय सावधान में क्यों खड़ा रह जाता है? तो इसके बारे में हम जानेंगे। आ, हम विद्यालय में प्रार्थना सभा में वंदे मातरम गीत गाते हैं। यह हमारा संविधान सम्मत राष्ट्रीय गीत है, यानी संविधान में इसे एक मान्यता प्राप्त दी गई है कि यही हमारा राष्ट्रीय गीत है। राष्ट्रीय गान भी होता है, राष्ट्रीय गीत होता है। राष्ट्रीय गान तो कौन सा है? अभी ऊपर पढ़ा था वह है। और राष्ट्रीय गीत कौन सा होता है? राष्ट्रीय गीत ये वंदे मातरम। आपने अपने विद्यालय में ये सुना भी होगा। वंदे मातरम सुजलां सुफलां मलयज शीतलां मातरम, वंदे मातरम शस्य श्यामला मातरम, वंदे मातरम शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनीं पुल्लकुसुमित द्रुमदलशोभिनीं।
सुहासिनीं सुमधुरभासिनीं सुखदां वरदां मातरम वंदे मातरम। ये क्या है? ये हमारा राष्ट्रीय गीत है। संविधान सम्मत यानी कि जिसे संविधान में मान्यता प्राप्त है कि ये हमारा राष्ट्रीय गीत है। ये संस्कृत व बांग्ला मिश्रित भाषा में लिखा गया, यानी इसमें दोनों भाषाएँ हैं, संस्कृत और बांग्ला। इसकी धुन बदली जा सकती है, बस राष्ट्रगान की नहीं। यानी इस राष्ट्रीय गीत की तो धुन बदल सकते हैं, आप राष्ट्रगान का नहीं बदल सकते हैं। पता कीजिए राष्ट्रीय गीत किसने लिखा? राष्ट्रीय गीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। किसने लिखा था? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। इस प्रकार हमने क्या जाना? राष्ट्रीय, ये देखो, पहले तो राष्ट्रीय ध्वज के बारे में जाना है, फिर राष्ट्रीय गान के बारे में जाना है और फिर राष्ट्रीय गीत के बारे में जाना है। अब हम पढ़ेंगे प्रश्न उत्तर। झंडे में सबसे ऊपर कौन सा रंग है? केसरिया। बीच में कौन सा रंग है? सफ़ेद। सबसे नीचे की पट्टी किस रंग की है? हरे रंग की। सफ़ेद पट्टी में के बीच में क्या बना हुआ है? अशोक चक्र। राष्ट्रगान की रचना किसने की? रविंद्रनाथ टैगोर ने। राष्ट्रगान को गाने के लिए कितना समय निर्धारित है? बावन सेकंड, यानी एक मिनट से भी कम। इसे गाते समय सावधान में क्यों खड़े रहते हैं? सम्मान प्रदान, यानी कि उसे आदर और सम्मान प्रदान करने के लिए हम खड़े रहते हैं। राष्ट्रीय गीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। इस प्रकार हमने ये पाठ पढ़ा है। आप इसे सुंदर सुंदर लिखावट में अपनी कॉपी में लिखेंगे और इसे याद भी करेंगे और पाठ को भी पढ़ेंगे। धन्यवाद।